नमस्कार, Healthy Kitchen Nawazi में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के सामने लेकर आई हूँ भरवा मिर्च की recipe. तो चलिए देखते हैं भरवा मिर्च बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। तो यहाँ पे मैंने लगभग 100 ग्राम के आसपास मोटे और लंबे हरी मिर्च ली है, जिसको मैंने धोकर सुखाकर अच्छे से ले लिया है। यहाँ पे कुछ सूखे मसाले हैं, जिसमें है दो छोटा चम्मच ज़ीरा, दो छोटा चम्मच सरसों के दाने, एक छोटा चम्मच मेथी दाना, दो छोटे चम्मच सौंफ और एक छोटा चम्मच कलौंजी और एक चौथाई चम्मच हींग है। और ये इसमें जो कलौंजी, ज़ीरा और ये सब है, इसमें पचफोरन मिलता है हमें मार्केट में इजीली मिक्स मिलता है, आप चाहे तो वो भी ले सकते हैं। <clears throat> यहाँ पे एक छोटा चम्मच अमचूर पाउडर है, टेस्ट एक चम्मच हल्दी पाउडर लगेगा, न स्वादानुसार नमक यूज़ करेंगे हम। और यहाँ एक नींबू का रस है, जिसे मैंने एक नींबू को निचोड़ कर मैंने ले लिया है। और भरवा मिर्च बनाने के लिए सरसों का तेल है, आप चाहे तो कौन सा भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं, पर मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप सरसों का तेल यूज़ करें, जिसमें भरवा मिर्च का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो सबसे पहले हम गैस जलाएंगे और गैस पर तवा रख देंगे। तवा को अच्छे से हमें गर्म करना है हल्का। तो यहाँ पे मैंने एक लोहे का तवा लिया है, आप कौन सा भी पैन यूज़ कर सकते हैं। हमें तवे को हल्का सा गर्म कर लेना है और ये सारे सूखे मसाले हमें डालकर इसको अच्छे से भून लेना है मीडियम फ्लेम पे। तो आप इस सारी चीज़ों को डाल दें और इसमें हमें तेल यूज़ नहीं करना है, ये हमें ड्राई रोस्ट करना है, ज़रा भी तेल का यूज़ ना करें। और इसको ऐसे ही हल्के हाथों से हमें चला चला कर चम्मच की सहायता से भून लेना है। कंटिन्यू चलाएं, नहीं तो मसाले एक साथ नहीं भुनेंगे तो कोई कोई भून जाएगा, कोई जल जाएगा। तो इसे आप एक साथ चलाकर भुनें और इसे कंटिन्यूसली चलाकर हमें तब तक भूनना है जब तक इसमें से हल्की सी खुशबू ना आ जाए। जब ये अच्छे से भून जाएगा तो हम फिर गैस ऑफ कर देंगे और इसे एक सेकंड के लिए ऐसे ही भूनते रहेंगे ताकि तवा हमारा गर्म है और इसमें जो बचा कुचा रहेगा वो भून जाएगा साथ में। तो ये अब हम इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे ताकि ये जल्दी से हल्का सा ठंडा हो जाए। और इसे हमें थोड़ा गर्म ही पीसना है, ज़्यादा ठंडा होने के बाद नहीं पीसना, लाइट हल्का सा गर्म रहे तभी इसे हम मिक्सी जार में डालकर पीस लेंगे। तो ये देखिए अब ठंडा हो चुका है अच्छे से। अब इसे हम एक मिक्सी जार में डालेंगे और पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक मिक्सी जार में इसको डाल दे रही हूँ और इसके अच्छे से फाइन पाउडर हमें बनाना है। तो इसे मैंने एक मिक्सी जार में डाल दिया है। अब इसका हम फाइन पाउडर बनाकर फिर मैं आपको बताऊंगी। तो इसे मैं पीस लेती हूँ पहले। तो यहाँ पे हमारा जो मसाले का फाइन पाउडर बनकर तैयार हो चुका है। आप देख रहे हैं कितना ये बारीक पिसा हुआ है। इसे हमें ऐसे ही पीसना है ताकि ये भरने में इजी हो। अब इसे हम एक प्लेट में अच्छे से निकाल लेंगे।
तो इसे एक प्लेट में निकालने के बाद इसमें जो हम सूखे मसाले जो हैं वो ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने हल्दी पाउडर यूज़ डाल दे रही हूँ। लगभग एक चम्मच के आसपास हल्दी पाउडर डाला है मैंने। स्वादानुसार नमक ले लेंगे। आप नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ लगभग एक चम्मच के आसपास डाला। अब यहाँ पे एक चम्मच के आसपास अमचूर पाउडर यूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ। अब इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से एक बार मिक्स कर लेना है पहले। याद रखें सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लें ताकि हम लोग नमक जो डालें हैं ना, वो नमक अच्छे से मिक्स होना चाहिए, नहीं तो कम ज़्यादा हो सकता है। तो यहाँ पे मैंने सारे मसाले को मिक्स करके एक छोटे से प्लेट में निकाल लिया है। अब हम इस हरी मिर्च को, मिर्च में चीरा लगाएँगे ताकि हम मसाले मिर्च के अंदर भर सके। तो आप चॉपिंग बोर्ड की सहायता या किसी पे रख के मिर्च को ऐसे बीच में से चीरा लगा लें। याद रखें मिर्च में, मिर्च के दो पार्ट्स नहीं होने चाहिए। इसे बीच में से ऐसे लंबा चीरा लगाकर इसे हमें भर लेना है। आप चॉपिंग बोर्ड या किसी चीज़ का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने चकले का ही यूज़ कर लिया है। तो आप इसे ऐसे ही चीरा लगाकर हमें सबसे पहले पूरे मिर्च को ऐसे चीरा लगा लगा कर तैयार कर लेना है। ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है इसको चीरा लगाने में, बट हो जाता है धीरे धीरे आराम से इजीली इसे हम कर सकते हैं। देख रहे हैं मैंने पूरे मिर्च में चीरा लगा लिया है। अब हम चलते हैं मिर्च को भरने। मिर्च को भरेंगे। अब मैंने पहले ही बोला है आपको, मिर्च कभी भी लंबा और मोटा लो ताकि भरने में इजी हो और स्पाइसी भी कम होता है, तो आप इजीली ये सब खा सकते हो। तो अब इसमें हम सारे मसाले भर देंगे। तो आप किसी चम्मच या चाकू की सहायता से मसाले फिल कर लें इसमें। तो, तो आप मैं देख रहे हैं आप मैं कैसे भर रही हूँ। इसी तरह आप सारे मसाले को फिल करके पहले तैयार कर लें। बहुत ही आसानी से भर जाता है। पर तो एक एक मिर्च में मसाले पहले फिल करके हम रख लेंगे, फिर मैं आपको बताती हूँ। तो सभी मिर्च में हमें मसाले फिल करके तैयार कर लेने हैं। थोड़ी सी मुश्किल होती है भरने में, बट आसानी से भर जाती है। तो यहाँ पे मैंने दो मिर्च को भर के तैयार कर लिया है। इसी तरह आप सारे मसाले को भर के, ये देखिए मैंने यहाँ पे सारे मसाले को भर के तैयार कर लिया है। अब इसी तरह इस, आप इसे आसानी से भर सकते हैं, बट याद रखें बट हमें थोड़े से लंबे और मोटे मिर्च चाहिए ताकि जो भरने में आसानी हो हमें, और ये खाने में भी बहुत ही तीखी कम होती है तो हमको अच्छा लगेगा। और जो सूखा मसाला है वो हम बाद में यूज़ कर लेंगे पकाते समय इसको। तो गैस पे हम गैस जलाकर गैस पे एक कढ़ाई रख लेंगे सबसे पहले, और कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने देना है। मैं यहाँ पे लोहे का कढ़ाई यूज़ की हूँ, जो स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो अब इसमें हम डाल देंगे लगभग एक से डेढ़ चम्मच के आसपास सरसों का तेल। यहाँ पे मैंने सरसों का तेल यूज़ किया है, जिससे भरवा का टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। आप चाहे तो कौन सा भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से गर्म होने देना है हमें।
सरसों का तेल पक जाने के बाद ही डालें, क्योंकि इसमें अगर कच्चा रहेगा ना तो सब्ज़ी या कोई भी डिश में स्वाद तेल का कच्चापन आएगा। तो अब हमारा तेल अच्छे से गर्म हो चुका। अब इसमें हम डाल देते हैं अपने हरी मिर्च और इसे हल्के हाथों से हमें चला देना है। कंटिन्यूसली हाथ, हथेलियों सॉरी, चम्मच की सहायता से चलाएँ। वैसे तब तक हमें फ्राई करना है जब तक ये थोड़ा सा हल्का गोल्डन ब्राउन कलर का ना हो जाए। तो इसे ऐसे चलाते चलाते हमें पका लेना है। तो इसे हम रुक रुक के चलाएँगे ताकि ये अच्छे से सिक जाए और इसे हमें कंटिन्यूसली चलाना है, नहीं तो ये नीचे से बर्न हो जाएगा और ऊपर से कच्चा रहेगा। अब इसे हम थोड़ा सा कवर कर देंगे ढक्कन से ताकि ये जल्दी से पक जाए। तो इसे मैंने कवर कर दिया। अब एक से दो मिनट बाद मैंने इसको खोल के फिर इसको कंटिन्यूसली चलाया। अब इसे हमें फ्राई तब तक करना है जब तक ये हल्का गोल्डन ब्राउन कलर का ना हो जाए। तो इसे ऐसे ही चलाते रहें ताकि चारों ओर से अच्छे से सीख जाए। और मिर्च का टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है खाने में। आप दाल चावल नॉर्मल प्लेन दाल राइस बनाएँ, उसके साथ भी आप एंजॉय कर सकते हैं। पूड़ी पराठे के साथ भी खा सकते हैं। अगर आपको तीखा खाने का मन करे और सब्ज़ी ना रहे तो आप इसके साथ आराम से रोटी पराठे खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी होता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। ये बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ही चटपटी लगती है। जिसको तीखा खाने का क्रेज़ है उसके लिए तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो ये देखिए हमारा ये फ्राई हो चुका है, थोड़ा सा ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम डाल देते हैं अपना जो बचा हुआ मसाला, जो बहुत ही इसे और टेस्ट को बढ़ा देगा, था हम पूरा कोट हो जाएगा मसाला सारे इसमें। तो इसे अच्छे से मिक्स कर दें एक बार। ये हमारा लगभग पक चुका है। इसे एक से दो सेकेंड हमें हमें और पकाना है और इसे चला चला कर फ्राई कर लें। हमारा मिर्च जो है फ्राई हो चुका है, बट मसाले डाले हैं तो उसको फ्राई करने के लिए हमें चाहिए। तो इसे मैं कवर कर देती हूँ और एक से दो सेकंड के लिए हमें इसे कवर करके पका के फिर मिक्स चला लेना है। तो ये देखिए हमारा ये लगभग हो चुका है, भरवा मिर्च बनकर तैयार हो चुका है। तो इसे हम कवर करके पकाएँगे ताकि ये जल्दी से जो हमारा मिर्च थोड़ा बहुत ये रहेगा वो पक जाएगा। तो इसे मैंने कवर कर दिया है और इसे बीच में चला चला कर हमें इसे पका लिए हैं। तो ये अच्छे से फ्राई होकर तैयार हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे जो नींबू का रस था वो डालकर एक सेकंड इसको मिक्स करके अच्छे से एक सेकंड के लिए हमें फ्राई पका लेना है अच्छे से, ताकि ये सारे जो हमारे नींबू का रस है वो सारे मिर्च में कोट हो जाए। तो हमारा मिर्च यहाँ पर बनकर तैयार हो चुका है। अब हम गैस ऑफ़ करेंगे और इसे कंटिन्यूसली एक बार चला देंगे। और अब मैं गैस ऑफ़ करके बंद कर दी हूँ निकाल कर। तो देखिए हमारा यहाँ पर भरवा मिर्च बनाकर, बनकर तैयार हो चुका है। इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिए। ये रोटी, पराठे और प्लेन दाल राइस के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आपको मेरा चैनल, ये वीडियो अच्छा लगा तो please like, share and subscribe.